दिल्ली शहर में तड़कुमल नाम का एक बेहद गुस्से वाला आदमी रहता था। एक बार गुस्सा होने पर तड़कुमल क्या करेगा ये कोई नहीं कह सकता था। ऐसे ही एक दिन इस तड़कुमल को अपनी पत्नी पर गुस्सा आया।
क्यों मोगरा? मैंने कितनी बार तुमसे कहा है कि मुझे सब्ज़ी में कम नमक पसंद नहीं है आ?
रुकिए, अभी डाल देती हूँ सब्जी में नमक।
इतना नमक? क्यों मुझे मारने की सोच रही हो क्या?
आ, आ, मैं थोड़ी सी सब्जी डाल देती हूँ।
अरे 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 और ये चपाती तो बिल्कुल कड़क है इससे तो मेरे दांत टूट जाएँगे। कौन जाने कहाँ से ऐसी पत्नी मिली है?
आ, अरे पर आ,
अ, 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 कितनी बार मैंने तुमसे कहा है कि मुझे भोजन में अन्न के सिवा और कुछ भी पसंद नहीं है अब इसमें बाल कहाँ से आया?
आ, नहीं जी, गलती से आ गया होगा, दोबारा मुझसे ऐसी गलती नहीं होगी।
दोबारा ऐसी गलती हुई ना तो नाई के पास तुम्हारे सर से सारे बाल कटवा दूँगा। फिर देखता हूँ भोजन में बाल कैसे आते हैं।
पत्नी को इतना धमकाने के बाद भी एक दिन जो होना था वही हुआ। तड़कुमल के भोजन में फिर से बाल आया। जी वो गलती से आया होगा, मैं अभी पहले ही बाल बना लेती हूँ।
उठ, अभी के अभी उठ और नाई को यहाँ बुला के ला।
नहीं नहीं जी नहीं, मैं मैं नहीं, अब अब ऐसा नहीं होगा। मेरे बाल मत कटवाइए, मेरे बाल मत कटवाइए।
अच्छा, पिछली बार भी तुमने यही कहा था, पर फिर से आया ना बाल। अब सजा नहीं मिलेगी तब तक तुम नहीं सुधरोगी। चलो निकलो यहाँ से।
सुनिए। पति के सामने अपनी एक भी चलने वाली नहीं, ये समझते ही मोगरा ने नाई के घर का रास्ता लिया। फिर उसे सारी बातें बताईं। ये सुनकर नाई बोला,
हम्म। दीदी, आपके पति के सामने मेरा बस चलना मुश्किल है। अ, हम एक काम करते हैं, हम चलते हैं बीरबल के पास और देखते हैं कोई इलाज मिलता है क्या।
फिर मोगरा और नाई बीरबल से मिले। उन्हें सारी बात बताने पर बीरबल ने कहा,
हम्म हम्म हम्म। अब जैसा मैं बताऊँ वैसा ही करना।
तड़कुमल जी, ओ तड़कुमल जी, चलिए जल्दी चलिए।
कौन है? अरे नहीं तुम, और मोगरा कहाँ है?
जी दीदी को स्नान करने भिजवाया है, उसके बगैर ठीक से बाल काट नहीं सकते ना।
<laughs> ये अच्छा किया तुमने हा? <laughs>
तो अब आप भी एक काम कीजिए ना, ये विष लीजिए और फटाक से पी जाइए।
ये ये विष ये, ये मुझे क्यों पीना होगा?
हाँ? अजी आपकी पत्नी के बाल जो काटने हैं ना।
हाँ तो?
अरे तो तो क्या? आप मरे बिना मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ? हमारे धर्म में ही वैसा कहा गया है। चलिए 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 चलिए, फटाफट निपट लीजिए। जल्दी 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 जल्दी। मैंने चार कंधा देने वाले और एक मटका पकड़ने वाले को बुलाने भेजा है। हाँ, वहाँ शमशान में चीता भी तैयार होगी। अब तो गांव के सारे लोग भी जमा हो जाएंगे वहाँ। जल्दी कीजिए, लीजिए लीजिए, ये विष पीजिए।
नहीं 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 भैया नहीं।
अरे नहीं क्या, ले लो जल्दी। बीरबल जी ने ये विष खास करके आपके लिए भिजवाया है। तो फिर क्या? हाँ, बड़े ठाट से आपकी अंतिम यात्रा निकलने वाली है। आप अपने धर्म का इतना आदर करते हैं, इसलिए खुद बादशाह भी अंतिम यात्रा में शामिल होने वाले हैं। अरे बहुत ही नसीब वाले हैं आप तो तड़कुमल जी।
नहीं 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 भैया, अरे मुझसे भूल हो गई, इतनी भारी सजा मत दो मुझे।
फिर आप भी आपकी पत्नी को कितनी भारी सजा दे रहे थे तड़कुमल जी।
आ हा सच है आपकी बात, हम भूल हो गई, सचमुच भूल हो गई। गुस्से के कारण मैं तो अंधा हो गया था। अच्छा हुआ आपने मेरी आंखें खोल दी।
<laughs> अजी मैं कौन आपकी आंखें खोलने वाला? ये काम तो है चतुर बीरबल जी का। <laughs>